नमस्कार दोस्तों, मैं rahul mishra और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल my पाठशाला में और Pathshala Railway Exams में। तारीख है 23 august और आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आपकी स्क्रीन पर हैं। एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, नमत बसई कार्यक्रम मातृभाषा में शिक्षा देने के लिए इस कार्यक्रम को शुरू किया गया है और इसमें देखा गया कि बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है इस कार्यक्रम को लेकर, इस प्रोग्राम को लेकर। कई सारे बच्चे जिन्होंने स्कूल कभी देखा नहीं था वो वापस से स्कूल में आने लगे हैं। और बेसिकली ये किस राज्य में चलाया जा रहा है इसके बारे में चर्चा जरूर करेंगे, लेकिन चलते हैं एक इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की ओर। अभी हाल ही में पांचवां वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस हुआ है। ये जो भी आपके पार्लियामेंट के स्पीकर होते हैं उन सभी का ये वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस हुआ और इसमें हमारे 17वीं लोकसभा के अध्यक्ष जो हैं ओम बिरला जी ने भाग लिया। ओम बिरला जी राजस्थान कोटा से सांसद हैं और वर्तमान समय में 17वीं लोकसभा के स्पीकर हैं। तो विश्व की संसदों के अध्यक्षों का पांचवां सम्मेलन अभी हाल ही में 19 और 20 august को वर्चुअल माध्यम से आयोजित किया गया, जबकि इसका जो छठा सम्मेलन होगा वो वियना, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में 2021 में आयोजित किया जाएगा। इस सम्मेलन का मुख्य विषय रहा parliamentary leadership for more effective multilateralism. इस सम्मेलन में उन्होंने आतंक फैलाने की पाकिस्तान की साजिशों पर जोर दिया और आतंक को समर्थन और प्रोत्साहन देने की पाकिस्तानी नीतियों को दुनिया के सामने उजागर करने की कोशिश की। हमारे स्पीकर ने यह भी कहा कि जम्मू और कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है और यह हमेशा रहेगा। उन्होंने यह भी कहा कि पाकिस्तान से सीमा पर आतंकवाद को समाप्त करने का हम आह्वान करते हैं, लेकिन हमारी पहल कमजोरी के रूप में नहीं देखी जानी चाहिए। तो world conference of speaker parliament कहाँ हुआ? ये पांचवां संस्करण था जो अभी हाल ही में देखने को मिला, जिसमें हमारे 17वीं लोकसभा के जो स्पीकर रहे ओम बिरला जी, उन्होंने भाग लिया। अगर हम 17वीं लोकसभा की बात करें तो 17वीं लोकसभा से एक क्वेश्चन जो अभी हाल ही में काफी ज्यादा चर्चा में रहा था वो ये था कि वर्तमान समय में सबसे यंग एमपी यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कौन है, सांसद कौन है, वो है चंद्राणी मुर्मू। चंद्राणी मुर्मू की उम्र 25 साल है और ये भारतीय इतिहास में संसद जाने वाली सबसे कम उम्र की महिला है। ये क्योंझर उड़ीसा से बीजू जनता दल की सांसद रही, जिन्होंने अंदर, अंदर, अनंत नायक जो कि बीजेपी के सांसद थे उनको हराया था। अगर हम सबसे बुज-, बुजुर्ग एमपी की बात करें तो डॉक्टर शफीकुर रहमान बर्क जो कि सपा से सांसद हैं, संभल उत्तर प्रदेश से 86 साल की उम्र में है और ये भारत के सबसे उम्र दराज सांसद हैं 17वीं लोकसभा। वर्तमान समय में जो लोकसभा चल रही है वो 17वीं लोकसभा है। अगली जानकारी की तरफ चलें, अगर आपको याद हो तो अभी कुछ दिन पहले ही अमर सिंह जी का देहांत हो गया था। अमर सिंह जी का देहांत हार्ट अटैक होने की वजह से सिंगापुर में हुआ था। 1 august 2020 को उनकी मृत्यु हो गई थी, जिसकी वजह से उनकी राज्यसभा की जो सीट है वो खाली है। हाल ही में चुनाव आयोग ने उत्तर प्रदेश की राज्यसभा की एक सीट के लिए चुनाव, उपचुनाव की घोषणा की है और यह चुनाव 11 सितंबर को होगा। 11 सितंबर को चुनाव होगा और उसी दिन शाम को रिजल्ट भी जारी कर दिए जाएंगे। इसे विशेष चुनाव के रूप में भी जाना जा सकता है। उपचुनाव ऐसा चुनाव होता है जिसमें उपयोग आम चुनावों के बीच रिक्त हो जाते हैं, कोई भी कार्यालय या किसी भी कार्यकाल खत्म हो जाता है या कुछ और वजह से, तो उसको भरने के लिए किया जाता है और ज्यादातर मामलों में ये चुनाव पदधारी व्यक्ति के मरने या इस्तीफा देने के बाद ही होते हैं। लेकिन ये तब भी होते हैं जब पद पर बने रहने के लिए पदधारी व्यक्ति अयोग्य हो जाता है। तो हाल फिलहाल अमर सिंह जिनकी मृत्यु हो गई थी, उनकी जगह ये सीट खाली हो गई। राज्यसभा की बात करें, क्योंकि राज्यसभा सांसद थे वो, तो राज्यसभा एक स्थायी निकाय होता है और इसका विघटन कभी नहीं होता। हालांकि दूसरे वर्ष, हर दूसरे वर्ष एक तिहाई सदस्य जो है वो सेवानिवृत्त होते रहते हैं और उनकी जगह नए सदस्य आते रहते हैं। राज्यसभा में अधिकतम 250 सदस्य हो सकते हैं भारत में और इसमें से 238 सदस्य राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों का प्रतिनिधित्व करते हैं, जिन्हें अप्रत्यक्ष मतदान प्रणाली द्वारा चुना जाता है, जबकि 12 सदस्य जो होते हैं उनको राष्ट्रपति द्वारा चुना जाता है। प्रत्येक सदस्य छह वर्ष की अवधि के लिए चुना जाता है और भारत के उपराष्ट्रपति जो होते हैं वो राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष होते हैं, जैसे कि वर्तमान समय में आपके वेंकैया नायडू जी जो हैं वो राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष हैं। ऐसा नहीं है कि अभी हाल में चुनाव नहीं हुए, अभी हाल ही में यूपी में राज्यसभा उपचुनाव में बीजेपी के जयप्रकाश निषाद जी जो थे वो निर्विरोध चुने गए थे, क्योंकि बेनी प्रसाद सोमवंशी का निधन हो गया था और बेनी प्रसाद सोमवंशी जी का निधन हो जाने की वजह से उनकी राज्यसभा की सीट खाली हो गई थी, जिस पर जयप्रकाश निषाद जो है वो निर्विरोध चुन दिए गए थे, क्योंकि किस कोई और भी उनके खिलाफ खड़ा नहीं हुआ था। अब ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर था कि जो नमत बसई कार्यक्रम है ये केरल से बिलोंग करता है। हाल ही में ये देखा गया कि केरल का नमत बसई कार्यक्रम जो रहा ये आदिवासी बच्चों को स्कूल वापस लाने में सफल रहा है। ऐसा देखा गया, थोड़ा सा वहां पर जब थोड़ी सी खोजबीन की गई कि आदिवासी जो हैं वो क्यों स्कूलों में नहीं जुड़ पाते, तो देखा गया कि उनकी लैंग्वेज में उनको पढ़ाई नहीं करवाई जाती, उनकी मातृभाषा में उनको पढ़ाई नहीं करवाई जाती, राजकीय भाषा में या राष्ट्र की भाषा में उनको पढ़ाई करवाई जाती है, जिसकी वजह से बच्चे जो हैं अपने आप को पिछड़ा महसूस करते हैं और स्कूल से दूर भागते हैं। तो केरल सरकार का आदिवासियों को उनकी मातृभाषा में पढ़ाने का ये कार्यक्रम है जिसका नाम है नमत बसई, और ये समग्र शिक्षा केरल यानी एसएसके द्वारा कार्यान्वित एक कार्यक्रम है, जिसके तहत सैकड़ों आदिवासी बच्चों को उनकी मातृभाषा में ऑनलाइन कक्षाओं के माध्यम से पढ़ाया जा रहा है। अब आप सोचेंगे कि आदिवासी जनजाति है तो उनके पास कैसे लैपटॉप आया होगा, तो उनको 50 लैपटॉप जो है विशेष रूप से नमत बसई के लिए वितरित किए गए हैं, जिसके द्वारा प्री रिकॉर्डेड कक्षाएं जो हैं वो एक यूट्यूब चैनल के माध्यम से दी जाती हैं और जो बच्चे होते हैं उनको झुंड में बैठाकर वहां पर कक्षाएं दिलाई जाती हैं। नमत बसई कार्यक्रम का जो मुख्य उद्देश्य है वो वायनाड और इडुक्की के आदिवासी इलाकों में पेश किया जा रहा है और इडुक्की में ओराली, मुतवन और पनिया भाषाओं में कक्षाएं प्रदान की जाती हैं। तो आपको सिर्फ इतने याद रखना है कि नमत बसई कार्यक्रम ये है, ये किस राज्य से संबंधित है, केरल राज्य से संबंधित है। थोड़ा सा डिटेल में जाना चाहें तो आप ऐसा भी पढ़ सकते हैं कि वायनाड और इडुक्की में ये कार्यक्रम चल रहा है।
क्योंकि अभी हमने केरला की बात करी तो केरला के बारे में बात कर लेते हैं, जैसे पिछले छह महीने में क्या क्या केरल में घटित हुआ। अभी हाल ही में यूएन यानी कि संयुक्त राष्ट्र ने केरल की हेल्थ मिनिस्टर के के शैलजा को सम्मानित किया, क्योंकि उन्होंने अच्छे तरीके से कोविड नाइन्टीन का मैनेजमेंट किया था। केरल जो है ये पहला स्टेट है जिसने एंटी आगे सॉरी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट यानी कि सीएए के खिलाफ, नागरिकता संशोधन विधेयक के खिलाफ, अधिनियम के खिलाफ प्रस्ताव पारित किया था। केरेरा नाम का एक रियल एस्टेट सेक्टर का पोर्टल है, जिसमें जो केरल की रियल एस्टेट है उसके लिए रेगुलेटरी अथॉरिटी करके उन्होंने एक पोर्टल बनाया है ताकि ट्रांसपेरेंसी आ सके जो भी उनका रियल एस्टेट सेक्टर है, स्टाम्प ड्यूटी वगैरह का चोरी ना हो इसलिए। इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट सर्वे के मुताबिक 2015 से 20 में अगर देखा जाए तो विश्व के 10 फास्टेस्ट ग्रोइंग सिटी यानी कि जो कस्बे थे या गांव थे और तेजी से शहरों में बदल रहे हैं, उसमें से तीन जो हैं वो केरल में पाए गए, जिसमें से मल्लापुरम जो है ये केरल का सबसे तेजी से शहरीकरण करने वाला राज्य रहा, सॉरी सिटी रहा। जर्नलिस्ट और हिंदू ग्रुप के हिंदू ग्रुप के चेयरमैन एन राम को अभी हाल ही में केरल में नेशनल मीडिया अवार्ड से सम्मानित किया गया। और बाईसवां एडिशन आपका इंटरनेशनल सी फूड यानी कि अंतरराष्ट्रीय समुद्री भोजन शो जो है आईआईएसएस, ये जो है ये अभी हाल ही में कोच्चि में अनाउंस किया गया। इसका थीम रहेगा blue revolution beyond production to value addition. Kerala 2020 के बजट में एक बड़ी योजना दिखाई दी थी, एक हजार कुदुम्बश्री होटल खोले जाएंगे जिसमें पच्चीस रुपए में गरीबों को खाना दिया जाएगा या कोई भी व्यक्ति वहां पर खाना खा सकता है, पच्चीस रुपए में सस्ता भोजन उपलब्ध कराया जाएगा। केरला सीएम ने अभी हाल ही में योधावु नाम का एक ऐप लॉन्च किया था ताकि जो भी ड्रग है, मादक द्रव्यों के जो व्यापारी हैं उनसे लड़ा जा सके। सीनियर आईएएस ऑफिसर विश्वास मेहता जी हैं, उनको वर्तमान समय में अभी हाल ही में न्यू चीफ सेक्रेटरी केरला का बनाया गया है। चीफ मिनिस्टर केरला के हैं पिनराई विजयन, माकपा से संबंधित हैं, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी, और गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान। कैपिटल सिटी है तिरुवनंतपुरम। स्टेट एनिमल हाथी, स्टेट बर्ड है ग्रेट हॉर्नबिल, और स्टेट एनिमल अगेन दोबारा हो गया इंडियन एलिफेंट। स्टेट फ्लावर है golden shower tree and state tree यानी कि राजकीय वृक्ष है कोकोनट। लोकसभा में 20 सीटें हैं और राज्यसभा में 9 सीटें आपको केरला से देखने को मिलेंगी। तो ये रहा अभी का हमारा पूरा केरला वाला कि सबसे पहले नागरिकता संशोधन के खिलाफ प्रस्ताव पारित किया केरेरा। और अगर हम बात करें तो स्वास्थ्य इंडेक्स आप ले लीजिए, स्कूल एजुकेशन इंडेक्स ले लीजिए, उन सभी मामलों में केरला पहले स्थान पर ही है। अगली जानकारी है हरित पथ मोबाइल ऐप। हाईवे के किनारे वृक्षारोपण को बढ़ावा देने के लिए और वृक्षारोपण की निगरानी करने के लिए अभी हाल ही में हरित पथ नाम का एक ऐप लॉन्च किया गया है। केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने हरित पथ नाम का एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया।
हाल ही में केंद्रीय सड़क और परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने हरित पथ नाम का मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। यह ऐप देश भर में हरित राजमार्गों के निर्माण की सुविधा के लिए विकसित किया गया है ताकि इसका आराम से ट्रैकिंग किया जा सके। यह ऐप भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने विकसित किया है। एनएचएआई ने हाल ही में एक राष्ट्रव्यापी वृक्षारोपण अभियान हरित भारत संकल्प भी शुरू किया था, जिसके तहत 25 दिनों में 25 लाख से अधिक पौधों को पूरे देश में राष्ट्रीय राजमार्गों के किनारे लगाया गया है। अच्छी योजना है, ग्रीन बेल्ट डेवलप कर रहे हैं। राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण की बात करें तो अभी हाल ही में नागेंद्र सिंह नागेंद्र नाथ जी की जगह सुखबीर सिंह संधू को यहाँ पर चेयरमैन बनाया गया था दो अक्टूबर 2019 में। उन्नीस सौ पंचानवे में इसका फॉर्मेशन हुआ था, स्थापना 1988 में हुई थी, मुख्यालय द्वारिका दिल्ली में मिलेगा आपको। और भारत का सबसे बड़ा नेशनल हाईवे जो है वो है एन एच फोर्टी फोर, जो जम्मू कश्मीर यानी कि श्रीनगर से कन्याकुमारी को कनेक्ट करता है। 3745 किलोमीटर इसकी लेंथ है। अगली जानकारी की तरफ चले तो ये इंपॉर्टेंट जानकारी है, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड की घोषणा कर दी गई है और इसमें से पांच, रोहित शर्मा को मिलाकर पांच लोगों को इस बार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया जाएगा। खेल मंत्रालय ने 21 अगस्त को राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की घोषणा की है। खेल रत्न, जिसे राजीव गांधी खेल रत्न भी कहा जाता है, 1 जनवरी 2016 से 31 दिसंबर 2019 तक की उपलब्धियों पर विचार किया गया है और पुरस्कार प्राप्तकर्ताओं को 29 अगस्त को खेल दिवस के दिन ये पुरस्कार दिया जाएगा। हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद का जन्मदिन होता है 29 अगस्त को, इसीलिए ये खेल दिवस के दिन ये पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया जाएगा इस बार रोहित शर्मा को, क्रिकेटर रोहित शर्मा को, पहलवान विनेश फोगाट, महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल को, जिन्हें अभी हाल ही में फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी ने rising player of the year का अवार्ड भी दिया था। तो टेबल टेनिस के लिए खिलाड़ी मनिका बत्रा और पैरा एथलीट मरियप्पन थंगवेलु को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया जाएगा। इस पुरस्कार के विजेता को साढ़े सात लाख रुपए पुरस्कार राशि के रूप में प्राप्त होते हैं। रोहित शर्मा को, रोहित को उनकी शानदारी बल, शानदार बल्लेबाजी के लिए इस पुरस्कार के लिए चुना गया है। तैंतीस वर्षीय रोहित खेल रत्न पाने वाले केवल चौथे क्रिकेटर हैं। इससे पहले सचिन तेंदुलकर, महेंद्र सिंह धोनी और विराट कोहली को यह सम्मान दिया जा चुका है। तेंदुलकर पहले भारतीय क्रिकेटर थे जिनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्राप्त हुआ था। विनेश फोगाट की बात करें तो विनेश को 2018 में राष्ट्रमंडल खेलों के और एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक और 2019 में एशियाई कुश्ती विश्व चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीतने के लिए पुरस्कार दिया गया है। वहीं मरियप्पन थंगवेलु को 2016 रियो ओलंपिक खेलों में टी फोर्टी टू ऊंची कूद में स्वर्ण पदक जीतने के लिए पुरस्कार दिया गया है, जबकि मनिका बत्रा को टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं के नाम है की सिफारिश 2018 में उनके शानदार प्रदर्शन के लिए की गई है। उन्होंने राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण और एशियाई खेलों में कांस्य पदक जीता था, जबकि रानी रामपाल तीसरी महिला और पहली महिला हॉकी खिलाड़ी हैं जिनके नाम की सिफारिश इस सम्मान के लिए की गई है। रानी की अगुवाई में भारतीय टीम ने महिला एशियाई कप 2017 में ऐतिहासिक जीत दर्ज की थी और 2018 में एशियाई खेलों में रजत पदक भी जीता था। जबकि अर्जुन पुरस्कार की बात करें तो अर्जुन पुरस्कार में 27 नामों की सिफारिश की गई है, जिसमें उभरती युवा महिला पहलवान दिव्या काकरन का नाम भी शामिल है।
हॉकी कोच रमेश पठानिया समेत आठ प्रशिक्षकों को आजीवन योगदान के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा, जबकि मौलाना अब्दुल कलाम आजाद ये पुरस्कार इंटर यूनिवर्सिटी टूर्नामेंट में कुल मिलाकर शीर्ष प्रदर्शन करने वाले विश्वविद्यालय को प्रदान किया जाता है और इस बार ये पंजाब यूनिवर्सिटी को मिलेगा, क्योंकि भुवनेश्वर में होने वाले हुए जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के पहले संस्करण में पंजाब यूनिवर्सिटी जो थी वो टॉप पे थी, इस वजह से ये पुरस्कार इनको दिया जा रहा है। अगली जानकारी है, ASEAN Bharat network think tank की छठवीं गोलमेज बैठक अभी देखने को मिली है। बैठक में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने हिस्सा लिया। बैठक को संबोधित करते हुए जयशंकर ने कहा कि कोरोना महामारी से दुनिया की अर्थव्यवस्था और सामाजिक जीवन पर इतना घातक असर हुआ है कि यह हमारी कल्पना से परे है। यह संकट 1930 के दशक की आई बड़ी आर्थिक मंदी जैसा ही है। विदेश मंत्री ने कहा कि वर्तमान अनुमानों के अनुसार अट्ठासी से अट्ठावन, अट्ठावन से अट्ठासी अरब अमेरिकी डॉलर वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद लगभग छह दशमलव पांच प्रतिशत से लेकर छह दशमलव पांच से लेकर नौ दशमलव सात प्रतिशत तक का नुकसान हुआ है। आसियान की बात करें तो दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का यह संगठन है जिसे association of South East Asian nation लघु आसियान कहा जाता है। इसमें 10 दक्षिण पूर्व एशियाई देशों को समूह है जो आपस में आर्थिक विकास और समृद्धि को बढ़ावा देने और क्षेत्र में शांति और स्थिरता कायम करने के लिए कार्य करते हैं। वो 10 देश हैं Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम। इसका मुख्यालय इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में है। आसियान का आसियान की स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में की गई थी। इसके संस्थापक सदस्यों में थाईलैंड, इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस और सिंगापुर थे। ब्रुनई संगठन में उन्नीस सौ चौरासी और उन्नीस सौ पंचानवे में वियतनाम इसमें शामिल हुआ था। इनके बाद उन्नीस सौ सत्तानवे में लाओस और बर्मा इसके सदस्य बने और उन्नीस सौ छिहत्तर में आसियान की पहली बैठक बंधुत्व और सहयोग की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। उन्नीस सौ चौरानवे में आसियान ने एक एशियाई क्षेत्रीय फोरम यानी एशियाई रीजनल फोरम बनाया, जिसका उद्देश्य सुरक्षा को बढ़ावा देना था और इसमें अमेरिका, रूस, भारत, चीन, जापान और उत्तरी कोरिया सहित 23 सदस्य शामिल किए गए हैं। तो आसियान में 10 सदस्य हैं। इसका मुख्यालय इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में, स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को। चंद्रयान 2 को हमारे एक साल पूरा हो गया है। चंद्रयान 2 जो अभियान था ये बहुत ही सफल अभियान रहा, लेकिन इसमें से एक चरण इसका जो रोवर वाला था वो थोड़ा फेल हो गया था। तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने 20 अगस्त को भारत में दूसरे चंद्रयान अभियान के एक साल पूरा कर लिया है और इस दौरान इसरो ने जानकारी दी कि वर्तमान में चंद्रयान 2 के सभी उपकरण अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं और उसमें इतना ईंधन है कि अगले 7 साल तक वो हमारे लिए काम करता रहेगा। चंद्रयान 2 की बात करें तो चंद्रयान 2 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया था, जबकि 20 अगस्त को हमारा जो चंद्रयान था वो मंगल की, चंद्रमा की कक्षा में पहुंच गया था। जबकि चंद्रयान 1 जो था ये 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च किया गया था और 28 अगस्त 2009 को ये कंप्लीट हो गया था। एक क्वेश्चन एसएससी ने अभी हाल ही में पूछा था कि चंद्रयान 1 के समय इसरो के हेड कौन थे, तो इसरो के हेड ये थे, आप इन्हें पहचानते हैं, ये हैं जी माधवन नायर, जो चंद्रयान 1 के प्रक्षेपण के समय इसरो के डायरेक्टर जनरल थे। वर्तमान समय में के सिवान, कैलाशी विदु, दिव्य सिवान वर्तमान समय में आपके इसरो के हेड हैं और सतीश धवन अंतरिक्ष प्रक्षेपण केंद्र से इसका प्रक्षेपण किया गया था। हाल फिलहाल इसमें लैंडर भी था, रोवर भी था, ऑर्बिटर भी था। तो फिलहाल अंततोगत्वा दो चरण सही साबित हुए थे, लेकिन तीसरे चरण रोवर जो था उसने एक हार्ड लैंडिंग कर दी थी, जिसकी वजह से वो उपकरण खराब हो गया था। अगली जानकारी है, राजीव कुमार जी हैं जिन्होंने अशोक लवासा की जगह लेंगे, उनको न्यू इलेक्शन कमिश्नर नियुक्त किया गया है। भारत के वर्तमान समय में मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुनील अरोड़ा हैं और वो अक्टूबर 2000 2020 में रिटायर होने वाले थे। उनकी जगह अशोक लवासा लेने वाले थे, लेकिन अशोक लवासा को अब एडीबी भेजा गया है। एडीबी में वो उपाध्यक्ष के पद पर काम करेंगे। तो भारत सरकार द्वारा राजीव कुमार को भारत के नए चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त कर दिया गया है। उनकी नियुक्ति चुनाव आयुक्त का पदभार ग्रहण करने की तिथि से प्रभावी होगी। उनकी नियुक्ति अशोक लवासा के स्थान पर की गई है, जिन्होंने हाल ही में राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा सौंप दिया था। उन्होंने जुलाई 2019 में वित्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया था, लेकिन मार्च में 2020 में उन्होंने उनको ट्रांसफर किया गया और उनकी जगह अजय भूषण पांडे जो है वर्तमान समय में आपके वित्त सचिव है, फाइनेंशियल सेक्रेटरी हैं। अपने कार्यकाल के दौरान उन्होंने 10 सार्वजनिक क्षेत्रों के बैंकों के चार में विलय करने की प्रमुख भूमिका निभाई थी। ये इन्हीं के दम पर हुआ था। अगली जानकारी है, इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया मिलकर चाइना को थोड़ा सा बैक साइड पे लेना चाहते हैं, जिसकी वजह से आपस में मिलकर वो एक सप्लाई चेन बना रहे हैं। भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान ने चीन पर निर्भरता कम करने के लिए एक त्रिपक्षीय आपूर्ति श्रृंखला लचीलापन पहल, जिसे आप कह सकते हो trilateral supply chain resilience initiative, शुरू किया है और इसे अंजाम दिया जा सकता है। ये माना जा सकता है कि ये जापान ने प्रस्ताव दिया है और इसके दो फायदे हैं। पहला फायदा यह है कि प्रत्यक्ष विदेशी निवेश को आकर्षित करने में मदद मिलेगी इंडो पैसिफिक रीजन को, यानी कि हिंद महा, हिंद प्रशांत महासागर क्षेत्र को। दूसरा यह होगा कि तीनों देश अगर आपस में बातचीत करके काम करेंगे और एक दूसरे के संबंध से बना के रखेंगे तो जो भी प्रोडक्ट उन्हें डेवलप करने हैं उनके लिए पूरा रॉ मटेरियल से लेकर टेक्नोलॉजी तक अवेलेबल हो पाएगी। आइए समझते हैं कि आपूर्ति श्रृंखला लचीलापन पहल यानी कि सप्लाई चेन रेजिलियंस इनिशिएटिव क्या होता है। तो ये एक अर्थव्यवस्थाओं कंपनियों के लिए सीधी प्रतिक्रिया होती है जो चीनी राजनीतिक व्यवहार और व्यवधान के बारे में चिंतित है और आपूर्ति श्रृंखलाओं को जन्म दे सकती है। Let us suppose आप कोई प्रोडक्ट बनाना चाहते हो, आप वर्ल्ड का बेस्ट एक पेपर बनाना चाहते हो, इसमें आपको कुछ रेजिस्टेंस आएंगे और उनसे रिकवरी करने के लिए आपको कुछ सोल्यूशन ढूंढने होंगे। Let us suppose जैसे कि जापान में बहुत अच्छा लुगदी बनता है लेकिन भारत में नहीं बनता, और भारत इसको डेवलप करने के लिए भारत पास इसकी, इसकी टेक्नोलॉजी है। ऐसा कर सकते हैं कि 10 में से 9 चीजें भारत के पास हैं, एक चीज जापान के पास है, तो जापान वो एक चीज भारत भेज देगा और इससे जो भी डेवलपमेंट होगा वो तीनों देश जो होंगे आपस में शेयर करेंगे। तो इस तरीके से जब आप प्रोडक्ट को डेवलपमेंट करते हो तो उसे सप्लाई चेन रेजिलियंस कहा जाता है। और इसमें ये होता है किसी तरीके से जो दिक्कतें हमारी हैं उसको दूसरा कोई दूर कर दे और उसकी जो दिक्कत है वो हम दूर कर दें, एक तरह से मतलब सहयोग की भावना इसमें रहती है। तो भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान मिलकर एक एस सी आर आई बनाएंगे। तो इस तरीके से कई प्रोडक्ट जो होंगे वो यहाँ से बनाए जाएंगे, वहां बेचे जाएंगे, वहां से बनाए जाएंगे, यहाँ बेचे जाएंगे, कभी-कभी वस्तु विनिमय भी हो जाएगा। तो इस तरह की बहुत अच्छी चीजें व्यापार में हमें देखने को मिल सकती हैं।
दिल्ली में जो है वो सीरो सर्वे का रिजल्ट आ गया है। दूसरा सीरो सर्वे हुआ, पहला हुआ तो उसमें 28 लाख लोगों ने लगभग इम्यूनिटी पा ली थी कोविड 19 के खिलाफ। दिल्ली में दूसरे कोविड 19 सीरो सर्जिकल सर्वे के परिणाम आ चुके हैं। इसके जरिए उनतीस दशमलव एक प्रतिशत लोगों में एंटीबॉडी पाए गए हैं और लगभग अट्ठावन लाख लोगों में कोरोना के खिलाफ एंटीबॉडी बन पाई गई है। मतलब अट्ठावन लाख लोग दिल्ली में कोरोना के संपर्क में आए और ठीक हो गए। इस सर्वे में यह पता लगाने के लिए रक्त के नमूनों की जांच की जाती है कि लोगों में वायरस के संक्रमण के खिलाफ कितने एंटीबॉडी बने हैं। पिछले सर्वे के मुकाबले ये छह प्रतिशत ज्यादा आए हैं और दिल्ली में सीरोलॉजिकल सर्वे अगले दो चरण सितंबर और अक्टूबर के महीने में कराए जाएंगे। और अभी हाल ही में न्यूज आ रही है कि कानपुर में भी सीरो सर्वे कराया जाएगा, मैं तो जरूर कराऊंगा। दिल्ली में एक समय संक्रमण की दर तीस प्रतिशत पहुंच गई थी, लेकिन अब ये छह प्रतिशत पर आ गई है, यानी कि धीरे धीरे कम होता चला जा रहा है, जबकि रिकवरी रेट जो है वो नाइन्टी परसेंट है। एक संकल्प बुजुर्गों के नाम। अगर हम पुलिस की बात करें तो पुलिस हमें हमें ऐसा लग, ऐसा लगती है जैसे कि वो डंडा लेके आएगी और मारेगी हमें, या उसका जो छवि बना हुआ है वो थोड़ा इसी तरीके का है। तो इस छवि को बदलने के लिए छतरपुर के एक एसपी हैं और उन्होंने क्या किया है कि एक प्रोग्राम शुरू किया है, उसका नाम है एक संकल्प बुजुर्गों के नाम। इसमें उन बुजुर्गों को चिन्हित किया गया है जिनके बच्चे जो हैं वो बाहर रहते हैं कमाई के लिए और उनके सेवा करने के लिए कोई नहीं है, तो उन्हें छोटे मोटे काम के लिए जब बाहर जाना पड़ता है तो उन्हें काफी परेशानी होती है। तो राशन से लेके किसी भी तरीके का कोई भी काम जो होगा वो इसके जरिए पुलिस उनके लिए करेगी। तो एक संकल्प बुजुर्गों के नाम यानी वृद्धों को प्रतिबद्धता प्रतिबद्धता के लिए वैश्विक महामारी कोविड नाइन्टीन के दौरान घरों में अकेले रहने वाले बुजुर्गों और असहाय लोगों के लिए एक वरदान साबित हो रहा है। इस अभियान के तहत पुलिस द्वारा बुजुर्ग व्यक्तियों को भोजन से लेकर उनके स्वास्थ्य की देखभाल की जा रही है। कल तो मैंने एक तस्वीर देखी थी जिसमें एक पुलिस वाला था, वो एक बुजुर्ग का पंखा बनवाने के लिए लेकर चला जा रहा था। तो अच्छी बात है, ये अच्छा अभियान है जिसमें देशभक्ति जनसेवा का अनुरूप इसे चलाया जा रहा है। तो मध्य प्रदेश पुलिस ने इसको शुरू किया है। मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश ने अभी हाल ही में एक मास्क अनेक जिंदगी नाम का एक पब्लिक अवेयरनेस कैंपेन चल, कैंपेन चलाया था ताकि लोग मास्क पहने। इसके अलावा रोको टोको अभियान जो था वो भी मास्क पहनने के लिए मध्य प्रदेश से ही चलाया गया था। मध्य प्रदेश में टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए इंतजार आपका नाम का एक अभियान चलाया गया और मध्य प्रदेश सरकार ने अभी हाल ही में किल कोरोना नाम का एक कैंपेन चलाया था। मध्य प्रदेश सरकार ने ही हाल ही में बताया कि उन्होंने गेहूं समर्थन मूल्य पर, यानी कि गेहूं को समर्थन मूल्य पर खरीद करने वाला वो सबसे बड़ा राज्य बन गया है। एक न्यूज और आई है सामने कि मध्य प्रदेश सरकार चाहती है कि केवल मध्य प्रदेश के लोगों को ही मध्य प्रदेश में सरकारी नौकरी प्राप्त हो। दूसरा, उन्होंने कल ये भी कहा था कि सीईटी जो कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा उसके जरिए राज्य सरकार में नौकरी मिल जाएगी, यानी अलग से कोई प्रवेश परीक्षा राज्य सरकार नहीं कराएगी। इंडिया का पहला ई वेस्ट क्लिनिक जो है, यानी कि ई कचरा क्लिनिक जो है वो आपको भोपाल में देखने को मिलेगा। प्रस्तावना पढ़ना, संविधान की प्रस्तावना पढ़ना मध्य प्रदेश के स्कूलों में अनिवार्य कर दिया गया है। स्वच्छता सर्वेक्षण लीग 2020 के भी नमूने आ गए हैं और इंदौर ने अगेन टॉप किया है यहाँ पर। सिंगर सुमन कल्याणपुर और डायरेक्टर कुलदीप सिंह को अभी हाल ही में एमपी लता मंगेशकर अवार्ड 2017 और 2018 के लिए रिस्पेक्टिवली दिए गए। निमाड़ चिली फेस्टिवल जो है ये मध्य प्रदेश से संबंधित है, कासरवाड़ खरगोन डिस्ट्रिक्ट से, और इसका जो मस्कट है वो चिली चाचा है।
एमपीसीएम ने अभी हाल ही में नेशनल वाटर कॉन्फ्रेंस यानी कि राष्ट्रीय जल सम्मेलन जो है भोपाल में इसका उद्घाटन किया था। मध्य प्रदेश जो है ये पीएमजेएवाई यानी प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंतर्गत सबसे ज्यादा मरीजों की देखभाल करने वाला राज्य रहा और तीन दिन का नमस्ते ओरछा फेस्टिवल जो है ये मध्य प्रदेश से संबंधित है। इंदौर पहला सिटी बना पूरे भारत में जिसने अपने पूरी सिटी को सैनिटाइज किया था कोविड नाइन्टीन के दौरान ड्रोन के जरिए। कैपिटल भोपाल है, स्टेट एनिमल बारासिंगा है, स्टेट ट्री बनियान ट्री है, स्टेट फ्रूट है मैंगो और सीएम है शिवराज सिंह चौहान बीजेपी से आते हैं, जबकि आनंदीबेन पटेल वर्तमान समय में मध्य प्रदेश की राज्यपाल हैं। लोकसभा में उनतीस सीटें आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलेंगी, जबकि राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं। जनसंख्या की बात करें तो सात जनसंख्या के मामले में ये पांचवें नंबर पर मध्य प्रदेश आता है और क्षेत्रफल में ये दूसरा सबसे बड़ा राज्य भारत का है। अगली जानकारी है, राजस्थान सरकार ने आखिरकार अपनी इंदिरा रसोई योजना लॉन्च ही कर दी है। इस इंदिरा रसोई योजना के तहत जो मोटिव है अशोक गहलोत का, ये है कि कोई भूखा ना सोए। एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इसकी शुरुआत की गई है और इसमें गैर सरकारी संगठनों एनजीओ की भागीदारी सुनिश्चित की जाएगी और सूचना प्रौद्योगिकी की सहायता से इसकी प्रभावी तरीके से निगरानी की जाएगी। इस योजना में शहरी गरीब परिवारों को पौष्टिक भोजन देने की प्रथा बनाई जा रही है। आठ रुपए में उन्हें भरपेट खाना दिया जाएगा और 213 नगरीय निकायों में तीन सौ अट्ठावन रसोई के साथ शुरू की गई है। इंदिरा रसोई योजना के तहत आठ रुपए में सौ ग्राम दाल, सौ ग्राम सब्जी और ढाई सौ ग्राम चपाती हुए अचार उपलब्ध कराया जाएगा, जिससे कोई भी गरीब व्यक्ति से खा सके। राज्य सरकार प्रति थाली सरकार बारह रुपए का अनुदान दे रही है और आठ रुपए खाने वाले को देना पड़ेगा। इस प्रकार बीस रुपए की एक थाली वहां पर तैयार हो जाएगी। वैसे इस तरह की एक योजना वहां पर पहले से ही चल रही थी, अन्नपूर्णा रसोई योजना। इसमें क्या होता था, इसमें वैन आती थी, 500 भोजन वैन थी जो कहीं पर भी किसी भी शहर के या किसी भी जिले के एक पर्टिकुलर लोकेशन पर खड़ी होती थी, जिसमें पांच रुपए में नाश्ता मिल जाता था और आठ रुपए में खाना मिल जाता था। इसके अलावा अन्नपूर्णा दूध योजना भी आपके राजस्थान सरकार से संबंधित है। ये दोनों ही योजनाएं, अन्नपूर्णा रसोई और अन्नपूर्णा दूध योजना, ये वसुंधरा राज्य सरकार द्वारा चलाई गई थी। दो जुलाई 2018 को अन्नपूर्णा दूध योजना शुरू की गई और सभी छाछठ हजार पांच सौ छह सरकारी स्कूलों और मदरसों के बासठ लाख से अधिक बच्चों को मुफ्त दूध प्रदान करने की योजना संबंधित है। तो आपको बस इतना याद रखना है कि अन्नपूर्णा दूध योजना किससे संबंधित है, राजस्थान सरकार से। अगली जानकारी है, उत्तर प्रदेश ने बुंदेलखंड क्षेत्र के जल संकट से निपटने के लिए इजराइल के साथ पार्टनरशिप की है और इसके लिए प्लान ऑफ कोऑपरेशन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। गर्मी के मौसम में बुंदेलखंड में बहुत दिक्कत होती है, वहां पानी की बहुत किल्लत पड़ जाती है, लोगों को कई कई किलोमीटर दूर जाके पैदल पैदल जाके पानी निकालना पड़ता है। इजराइल के सहयोग से India Israel Bundelkhand water project पर काम किया जाएगा और उन्नत कृषि को बढ़ावा मिलेगा, डीप इरिगेशन किया जाएगा। कृषि उत्पादन आयुक्त आलोक सिन्हा ने बताया कि यह परियोजना दो वर्ष के लिए हस्ताक्षरित की गई है, जिसे बाद में आवश्यकता के अनुसार विस्तारित किया जाएगा। इजराइल की बात करें तो इजराइल और संयुक्त अरब अमीरात में अभी जो दोस्ती हुई वो कई सारे देशों को नई अच्छी नहीं लग रही है, जैसे कि तुर्की को बड़ा विरोध किया, तुर्की ने विरोध किया, इवन फिलिस्तीन ने भी विरोध किया कि भाई मेरी तरफ से तुम कौन होते हो समझौता करने वाले, क्योंकि इन दोनों समझौतों के दौरान अगर बात करें तो इजराइल और यूएई के बीच में ये समझौता हुआ है कि वो फिलिस्तीन का कुछ भाग छोड़ देगा इजराइल। तो फिलिस्तीन कह रहा है कि संयुक्त अरब अमीरात को किसने हक दिया कि मेरी तरफ से वो ये बात करे। तो हाल फिलहाल इजराइल की बात करते हैं। इजराइल की राजधानी जेरूसलम है। वर्तमान समय में प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू। मुद्रा चलती है इजरायली नई सेकेल और राष्ट्रपति हैं रूवेन रिवलिन। अब बारी है न्यूज फटाफट की। रानी ओसुलिवान ओसुलिवान ने विश्व स्नूकर चैंपियनशिप जीत ली है। रानी ओसुलिवान ने कीरेन विल्सन को 18-8 के स्कोर से हराकर वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2020 जीत ली है। उन्होंने शेफील्ड के क्रूसिबल थिएटर में अपने छठे विश्व चैंपियनशिप की खिताब को जीता है। तो विश्व स्नूकर चैंपियनशिप किसने जीती है? रानी ओसुलिवान ने। इस जीत के बाद रानी ओसुलिवान अब रेडन यानी 1978 की 45 वर्ष में जीत के बाद विश्व स्नूकर चैंपियनशिप के सबसे पुराना पुराने विजेता बन गए हैं। साथ ही वह पिछले साल के चैंपियन जुड ट्रंप के बाद विश्व रैंकिंग में दूसरे स्थान पर पहुंच गए हैं। तो रानी ओसुलिवान ने जीत लिया है world snooker championship. Indian coast guard interceptor boat ICGS C four five का अभी हाल ही में जलावतरण किया गया है। भारतीय तटरक्षक बल ने सूरत गुजरात में एक interceptor boat ICGS C four five four का जलावतरण किया है। इंटरसेप्टर बोट का निर्माण एल एन टी यानी कि लार्सन एंड टुब्रो ने किया है। इसकी अधिकतम गति 45 समुद्री मील या तिरासी किलोमीटर प्रति घंटा है। हाल ही में लॉन्च की गई interceptor boat ICGS C four five एक 27 मीटर लंबी नाव है। इसे 500 समुद्री मील दूरी की रेंज के लिए उत्कृष्ट शिपिंग गतिशीलता और क्षमता के साथ सतर्क बनाया गया है। भारतीय तटरक्षक बल के वर्तमान समय में महानिदेशक हैं कृष्णस्वामी नटराजन। भारतीय तटरक्षक बल का जो मोटो है वो है वयम रक्षाम। इसकी स्थापना 18 अगस्त 1978 को की गई थी और वर्तमान समय में इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं वो है कृष्ण स्वामी नटराजन। अब बारी है आज के हमारे वन लाइनर की। चंद्रयान दो ने चंद्रमा की परिक्रमा करते हुए एक वर्ष पूरा कब किया है? 20 अगस्त को। भारत किस पड़ोसी देश के लिए एक सीधी नौका सेवा शुरू करने जा रहा है? मालदीव के लिए। और कौन सा संगठन मौलाना अब्दुल आजाम ट्रॉफी से सम्मानित किया जाएगा? तो इस बार खेल के लिए पंजाब यूनिवर्सिटी। और विश्व संसद विश्व संसदों के अध्यक्षों का अभी पांचवां सम्मेलन 1920 अगस्त के दौरान वर्चुअल माध्यम से आयोजित किया गया। आसियान का मुख्यालय कहाँ है? इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में। और किसको भारत के नए चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? राजीव कुमार को, अशोक लवासा की जगह। और हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा हरित पथ मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया? केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्रालय। और आदिवासी बच्चों को उनकी मातृभाषा में शिक्षा देने के लिए नमत बसई कार्यक्रम किस राज्य में चलाया जा रहा है? केरल में। भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान ने चीन में निर्भरता को कम करने के लिए त्रिपक्षीय आपूर्ति श्रृंखला लचीलापन पहल यानी एस सी आर ई की शुभारंभ की है जापान के साथ। और दिल्ली के दूसरे कोविड नाइन्टीन सीरोलॉजिकल सर्वे के परिणाम जारी हुए, जिसमें कितने लोगों के अंदर उनतीस प्रतिशत लोगों के अंदर एंटीबॉडी प्राप्त हुए हैं।
किस राज्य की पुलिस द्वारा राज्य में कोरोना महामारी के दौरान एक संकल्प बुज़ुर्ग के नाम अभियान शुरू किया गया है? मध्य प्रदेश में। और राजस्थान सरकार ने इंदिरा रसोई योजना के तहत कितने रुपए की एक थाली होगी, जिसमें बारह रुपए सरकार अनुदान दे रही है तो बीस रुपए की वो टोटल थाली होगी। और उत्तर प्रदेश बुंदेलखंड क्षेत्र का संकल्प, जल संकट का सामना करने के लिए उत्तर प्रदेश ने किसके साथ हाथ मिला लिया है? इजराइल के साथ। अब बारी है आज के हमारे क्विज की। चंद्रयान दो ने चंद्रमा की परिक्रमा करते हुए एक साल कब पूरा किया? बीस अगस्त को। हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा हरित पथ मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है? केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्रालय मंत्रालय द्वारा। आदिवासी बच्चों को उनकी मातृभाषा में शिक्षा देने के लिए नमत बसई कार्यक्रम किस राज्य में चलाया जा रहा है? केरल में। और कौन सा संगठन मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी से सम्मानित किया जाएगा? उनतीस अगस्त को तो वह है पंजाब यूनिवर्सिटी। भारत के इस पड़ोसी देश के लिए एक सीधी नौका शुरू करने जा रहा है मालदीव के लिए। और विश्व के सांसदों की अध्यक्ष की संसदों के अध्यक्षों का जो पांचवा सम्मेलन उन्नीस सौ बीस अगस्त के दौरान आयोजित किया गया। आसियान का मुख्यालय कहाँ है? इंडोनेशिया के जकार्ता में। और किसको भारत के नए चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? राजीव कुमार को। भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान ने चीन पर निर्भरता कम करने के लिए एक एससीआरआई गठित करने की बात की है, यानी कि supply chain resilience initiative. Delhi में दूसरे कोविड 19 सीरोलॉजिकल सर्वे के परिणाम जारी हो गए हैं। इसमें कितने प्रतिशत लोगों के एंटीबॉडी प्राप्त हुए हैं? तो उनतीस दशमलव एक प्रतिशत लोगों के शरीर में एंटीबॉडी प्राप्त हुए हैं। किस राज्य की पुलिस द्वारा राज्य में कोरोना महामारी के दौरान एक संकल्प बुज़ुर्ग के नाम अभियान चलाया जा रहा है? तो वह है मध्य प्रदेश। राजस्थान सरकार द्वारा इंदिरा रसोई योजना के तहत आठ रुपए में खाना प्रदान किया जाएगा। तो इसमें प्रति थाली सरकार कितने रुपए का अनुदान दे रही है? बारह रुपए का। और ये जो थाली है ये कितने रुपए की टोटल पड़ रही है? बीस रुपए की पड़ेगी। उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र का जल संकट समाप्त करने के लिए अब किसका सहयोग लिया जा रहा है? इजराइल का सहयोग लिया जाएगा। दो वर्ष के लिए यहाँ पर एक मेमोरेंडम पर साइन किए गए हैं। तो दोस्तों, ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स और उम्मीद करते हैं कि करंट अफेयर्स आपको पसंद आए होंगे। लेकिन आज शाम छह बजे लाइव आना मत भूलिएगा Pathshala Railway पर, क्योंकि मैं अनाउंस करने वाला हूं करंट अफेयर्स की एक बेहतरीन सीरीज जिसमें हम पूरे साल भर का करंट अफेयर्स करेंगे। तो कब, कहां, कैसे, रीजनिंग और करंट अफेयर्स की एक नई सीरीज लेकर आ रहा हूं, तो इसे देखना मत भूलिएगा। आप शाम, आज शाम छह बजे Pathshala Railway पर आप सभी का इंतजार रहेगा। जो लोग भी आएंगे कमेंट सेक्शन पर लिखकर जरूर अटेंडेंस लगवा दीजिए, ताकि मैं थोड़ा सा मेंटली प्रिपेयर हो जाऊं कि कितने लोग आने वाले हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care.